Hello everyone, welcome to the digital electronics lecture class. आज के लेक्चर में हम लोग काउंटिंग करना सीखेंगे। जो अलग अलग तरह का नंबर सिस्टम होता है उसमें काउंटिंग किस तरह से किया जाता है ये आज हम लोग जानेंगे। सबसे पहले हम लोग Decimal Number System देखते हैं कि Decimal Number System क्या है। Decimal Number System एक ऐसा नंबर सिस्टम है जिसमें हम लोग 10 डिजिट्स के हेल्प से पूरे नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं और इसमें जो नंबर्स यूज़ होता है वो है 0 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9। बाकी नंबर्स, ये सारे नंबर्स को रिपीट करके लिखा जाता है। इसलिए ये जो Decimal Number System है इसका बेस या जो रेडिक्स होता है वो 10 होता है। इसलिए Decimal Number System में जब हम लोग काउंटिंग करते हैं उसमें हम लोग ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 9 के बाद फिर से जो पहला, पहले जो डिजिट्स आया है वही सब यूज़ होता है। इसलिए 9 के बाद 10 आता है, 10 के बाद 11, फिर 12, फिर 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 और 19 के बाद फिर से 2 0 आ जाता है, फिर 21, 22, 23, इस तरह से हम लोग उस लिखते जाते हैं। जो दूसरा नंबर सिस्टम है वो है Binary Number System. Binary Number System में हम लोग सिर्फ 2 डिजिट के हेल्प से पूरे नंबर को लिखते हैं। इसलिए बाइनरी में 0 1 लिखने के बाद फिर जो तीसरा नंबर होगा बाइनरी में वो हो जाएगा 1 0, क्योंकि यही दोनों नंबर से को ही रिपीट होना है, तो इसलिए 1 0 आएगा, फिर 1 1 आएगा। अब जब 1 1 आ गया तो फिर 1 0 0 आएगा, फिर 1 0 1 आएगा, फिर 1 1 0 आएगा, फिर 1 1 1 आएगा, फिर 1 0 0 0 आएगा। इस तरह से ये आता जाएगा। Octal Number System जो है वो एक ऐसा नंबर सिस्टम है जिसमें हम लोग 8 डिजिट्स का इस्तेमाल करके पूरे नंबर को लिखते हैं। इसलिए Octal Number System का बेस होता है 8। और इसमें नंबर्स को हम लोग लिखेंगे जब तो इस तरह से लिखेंगे 0 1 2 3 4 5 6 7। 7 के बाद फिर रिपीट होगा नंबर्स, तो 7 के बाद मेरा आएगा 1 0, फिर 1 1, 1 2, 1 3, 1 4, 1 5, 1 6, 1 7 तक ही जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट नंबर हो जाएगा 2 0, फिर ये 2 0, 2 1 से लेकर 2 7 तक जाएगा, 2 7 के बाद 3 0 हो जाएगा। और इस तरह से हम लोग लिखते जाएंगे उस नंबर नंबर को। जो लास्ट जो हम लोग नंबर सिस्टम पढ़ेंगे वो है Hexadecimal Number System. Hexadecimal Number System में हम लोग 16 डिजिट्स का यूज़ करके सारे नंबर को लिखते हैं, इसलिए Hexadecimal Number System का बेस 16 होता है। इसमें जो नंबर्स हम लोग यूज़ करते हैं वो है 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 9 के बाद A B C D E F, और एफ़ के बाद फिर नंबर्स रिपीट होता है, इसलिए एफ़ के बाद आएगा वन ज़ीरो, फिर one one, one two, one three, ये one nine, one A, one B से लेकर वन एफ़ तक जाएगा, फिर वन एफ़ के बाद टू ज़ीरो हो जाएगा। इस तरह से हम लोग ये जो अलग अलग तरह का नंबर सिस्टम है, इसमें काउंटिंग हम लोग इस तरह से किया जाता है। Binary number system जो है, उसमें सिर्फ दो ही डिजिट्स यूज़ करते हैं, इसलिए Binary number system का बेस टू होता है। Octal number system में एट डिजिट्स का इस्तेमाल करके पूरे नंबर्स को लिख लिखते हैं, इसलिए Octal number system का बेस एट है। Hexadecimal number system में सिक्सटीन डिजिट्स के हेल्प से सारे नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए Hexadecimal number system का बेस जो है वो सिक्सटीन होता है। होप कि आप लोगों को काउंटिंग समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम लोग अलग अलग नंबर सिस्टम में काउंटिंग कर सकते हैं।